दोस्तों, हम लोग यहाँ पे ये समझने की कोशिश करते हैं कि Iperius Backup software कैसे काम करता है। सबसे पहले हम लोग क्रिएट जॉब पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे हमारे सामने ये विंडो आ जाता है जहाँ पे उसके सारे टैब्स अवेलेबल हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमको ऐड फोल्डर करना हो तो यहाँ से हमको ऐड फोल्डर पे क्लिक करना है। हमको फाइल backup करना हो तो फाइल ऐड करनी है। हमको इमेज backup करना हो तो इमेज backup कर सकते हैं। हम लोगों के FTP से डेटा डाउनलोड करके backup करना है वो कर सकते हैं। हम लोग E X E X X I backup कर सकते हैं, Hyper-V backup कर सकते हैं, एम एस एक्सचेंज या ऑफिस 65 backup कर सकते हैं, एस क्यू एल का डेटाबेस का backup कर सकते हैं, माई एस क्यू एल कर सकते हैं, पोस्टेज एस क्यू एल कर सकते हैं और ओरेकल का डेटाबेस भी backup कर सकते हैं। सबसे पहले हम लोग ऐड फोल्डर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऊपर आप जो देख रहे हैं ये आइटम है, ये डेस्टिनेशन है, मतलब कहाँ पे हमको इसको backup करना है। तो ये आपका सोर्स हो गया और ये आपका backup डेस्टिनेशन है। यहाँ पे स्केड्यूलिंग हम लोग सेट कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास ऑप्शंस दिए गए हैं। ये ईमेल नोटिफिकेशन के लिए है, ये अदर प्रोसेस के लिए, backup होने से पहले और backup होने के बाद अगर कोई एक्शन हमको लेना है तो हम लोग वो सेट कर सकते हैं। और यहाँ हमारा समरी है। सबसे पहले हम लोग backup में आ जाते हैं। यहाँ पे ऐड backup पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम लोग फोल्डर ऐड कर सकते हैं जिन फोल्डर्स का हमको backup लेना है। सबसे पहले हम लोग किसी भी एक ड्राइव में आ जाएंगे, जैसे कि हम लोगों ने my computer पे, कंप्यूटर पे क्लिक किया, डी ड्राइव में क्लिक किया, हमने जैसे कम्युनिकेशन लेटर फोल्डर चूज़ किया, इसको हमने ओके कर दिया। फिर यहाँ से हम लोग अगर कोई पर्टिकुलर फाइल को हमको एक्सक्लूड या इंक्लूड करना है, जिसको हम लोग वाइल्ड कार्ड कहते हैं, मतलब Iperius क्या करेगा कि जो फोल्डर हमने चूज़ किया है उनमें से वो वही फाइल्स का backup करेगा, ये फिल्टर्स है उसके, सो वही फाइल का backup करेगा जो हमने backup करनी है या नहीं करनी है। या हम लोग यहाँ से मैन्युअली उसके एक्सटेंशंस भी डिफाइन कर सकते हैं कि कौन से कौन से एक्सक्लूजन हमको उसके लिए करने हैं। फिलहाल हम लोग इस, इस सेटिंग को नहीं करते हैं और हम लोग यहाँ से सोर्स से हमने चूज़ कर लिया, हमने ओके कर दिया, तो यहाँ पे एक फोल्डर हमारा ऐड हो गया। उसी तरह से हम यहाँ से एक दूसरा फोल्डर चूज़ करके उस फोल्डर को भी हमारे backup, अ, मतलब उसके सोर्स में ऐड कर सकते हैं जिन चीज़ का हमको backup, मान लीजिए हमने कॉन्टैक्ट फोल्डर ऐड किया, सो ये हमारा, अब हम लोग वापस यहाँ पे चूज़ कर लेते हैं।
तो ये दो फोल्डर हो गए। तो इपुरिस के अंदर आपको जितने भी फोल्डर्स का backup लेना है आप उतने फोल्डर्स ऐड कर सकते हैं। मान लीजिए अगर मुझे कोई फाइल backup करनी है तो मैं फाइल के पाथ में जाऊंगा, उस पर्टिकुलर फाइल को मान लीजिए मुझे मुझे कंप्यूटर में से, डी ड्राइव में से, कस्टमर लिस्ट में से, नोवा backup software से इस फाइल को मुझे backup करना है, या और हम लोग और, और कोई फाइल ले सकते हैं, जैसे इपुरिस है तो इपुरिस कस्टमर लिस्ट हमको backup करना है, तो इसको हम लोग ओपन करेंगे तो यहाँ पे ये फाइल ऐड हो जाएगी। सो हमको जितनी भी फाइल्स या फोल्डर का backup करना है उसको हम लोग यहाँ पे इस तरह से ऐड कर सकते हैं। उसी तरह से बाकी सारे सोर्स हैं जो हम लोग ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसके बाद जब हम लोग नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे डेस्टिनेशन टैब हो गया। डेस्टिनेशन हमको कहाँ पे चूज़ करना है, डेस्टिनेशन किसी फोल्डर में हो सकता है, डेस्टिनेशन टेप ड्राइव हो सकता है, FTP लोकेशन हो सकता है, या फिर Cloud भी हो सकता है। हम लोग यहाँ से सबसे पहले हम लोग डेस्टिनेशन फोल्डर चूज़ करेंगे। हमारे पास एक फोल्डर हमने बनाया हुआ है ई ड्राइव में, जिसमें हम लोग इसका डेस्टिनेशन चूज़ कर लेते हैं। हमने ई ड्राइव चूज़ कर लिया। ई ड्राइव में हमारे पास एक फोल्डर है जिसका नाम है इपुरिस टेस्ट backup. हमने इसको चूज़ कर लिया, ये हमारा डेस्टिनेशन हो गया। ठीक है, अभी जो भी backup हो रहा है उसको हमको जिप फॉर्मेट में करना है, तो एक्टिव जिप कंप्रेशन हम लोग इनेबल कर सकते हैं। अगर नहीं भी करना चाहें तो कोई ज़रूरी नहीं है। अगर उस जिप फाइल को हमको पासवर्ड प्रोटेक्टेड करना है तो हम लोग यहाँ से उसका पासवर्ड भी सेट कर सकते हैं। ठीक है, सो इसको अभी हम लोग नहीं करते हैं, हम लोग नॉर्मल backup देख लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास कुछ ऑप्शंस हैं। इन ऑप्शंस का मतलब ये है create the full backup each time and copy all the files. First create the full full backup, then update it with new और modified file. Keep full backup and number of incremental copies and keep full backup and number of differential backup. हम लोग यहाँ से full backup चूज करते हैं एंड नंबर ऑफ कॉपीज में हम लोग तीन रखेंगे इसको।
Keep previous incremental copies for में यहाँ पे हम लोग कुछ भी नहीं करेंगे, हम लोग नेक्स्ट करते हैं। ये हमारा डेस्टिनेशन चूज हो गया, नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पे हम लोग शेड्यूल सेट कर सकते हैं, बट फिलहाल हम लोग मैन्युअली रन करेंगे। नेक्स्ट करेंगे। ऑप्शनल में भी फिलहाल हम लोग कुछ नहीं करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। नोटिफिकेशन भी हमको हमको नहीं सेट करना है, नेक्स्ट करेंगे। अदर में भी कुछ नहीं करेंगे। ये हमारा टोटल समरी दिख जाएगा। यहाँ पे हम लोग backup जॉब का नाम दे देते हैं टेस्ट, है ना, और यहाँ पे हम लोग डेस्टिनेशन टेस्ट वन नाम दे देते हैं और इसको सॉरी डिस्क्रिप्शन, और डिस्क्रिप्शन भी टेस्ट वन दे देते हैं, इसको ओके कर देते हैं। ठीक है, अब ये backup जॉब हमारा रेडी हो गया है। हम लोग इसको राइट राइट क्लिक करके रन backup करते हैं, देखते हैं फिर इसका क्या रिजल्ट आता है। हमने backup जॉब रन कर दिया है। ये backup जॉब आपका प्रोसेस हो रहा है। Total three point two point three six M B का backup है। Backup कंप्लीटेड सक्सेसफुली। इसको हम लोग ओके कर लेते हैं। हम लोग डेस्टिनेशन पे आ जाते हैं। डेस्टिनेशन पे देखते हैं क्या रिजल्ट दिखता है हमको। ये टेस्ट फुल नाम का हमने एक backup जॉब बनाया था, डी ड्राइव सोर्स चूज़ किया था, उसमें हमने इतने फोल्डर चूज़ किए थे। ये हमको सारा डेटा जो हमने backup लिया था वो हमको यहाँ पे दिख रहा है। अब हम लोग वापस यहाँ पे आ जाते हैं और सबसे पहले हम लोग सोर्स में कुछ फाइल्स चेंज कर लेते हैं जो सोर्स हमने चूज़ किया है। आ, पहले हम लोग देख लेते हैं हमने क्या-क्या सोर्स चूज़ किया था। आ, एक कम्युनिकेशन लेटर था। सो कम्युनिकेशन लेटर में अभी हम लोग एक फाइल बनाते हैं जिसका नाम रख देते हैं टेस्ट, सॉरी टेस्ट वन। उसके अंदर कुछ हम लोग डमी डेटा ऐड कर देते हैं। इस फाइल को हम लोग सेव कर लेते हैं और एक बार backup जॉब रन कर देते हैं। इसको हमने सेलेक्ट किया, रन backup जॉब किया, ये अपना backup जॉब रन हो रहा है।
ये फ़िलहाल अभी प्रोसेस में है। इसने backup जॉब कंप्लीट कर लिया है। अगर हम लोग लॉग देखना भी चाहें तो हम नंबर ऑफ़ फाइल्स प्रोसीड में ये टोटल दो फाइल इसने प्रोसीड की है। ये सारे उसके लॉग्स हम देख पा रहे हैं यहाँ पे। इसको हमको एक्सपोर्ट करना हो, प्रिंट करना हो, सर्च करना हो तो भी हम लोग कर सकते हैं। अब हम लोग डेस्टिनेशन पे इसका क्या रिजल्ट है वो देख लेते हैं। यहाँ पे टेस्ट वन नाम का एक फोल्डर, दूसरा फोल्डर पहली बार जब रन किया था तो टेस्ट फुल था, दूसरी बार हमने रन किया तो टेस्ट ज़ीरो ज़ीरो वन करके फोल्डर बन गया है। इसके डी ड्राइव में कम्युनिकेशन लेटर में एक ही फाइल दिख रहा है जो यहाँ पे अवेलेबल है, और उसके पहले और एक फाइल हमसे गलती से बन गया था वो भी फाइल यहाँ पे अवेलेबल है। कॉन्टैक्ट्स के अंदर हम लोग देखेंगे तो एक भी फाइल नहीं है क्योंकि उसमें हमने एक भी फाइल नया नहीं क्रिएट किया था। हम लोग वापस एक डेस्टिनेशन सोर्स में आ जाते हैं। यहाँ पे हम लोग और एक फाइल क्रिएट कर देते हैं जिसका नाम देते हैं टेस्ट टू। टेस्ट टू में अगेन हम लोग कुछ डमी डेटा डाल देते हैं, इस फाइल को सेव कर लेते हैं। Backup जॉब रन कर लेंगे। यहाँ पे आके टेस्ट को हम लोग रन कर देते हैं। ये हमने रन कर लिया। ये आपका backup जॉब प्रोसेस में है। Backup जॉब सक्सेसफुल हो चुका है। हम लोग लॉग्स चेक कर लेते हैं। इसने तीन फाइल backup की है। पहली बार दो फाइल थी, एक फाइल हमने ऐड की है। यहाँ पे हम लोग डेस्टिनेशन में जाके चेक कर लेते हैं कि क्या रिजल्ट आया है। यहाँ पे टेस्ट टू नाम का और एक फोल्डर बन गया है। इसके अंदर डी ड्राइव में कॉन्टेक्स्ट में हमने एक भी नया फाइल ऐड नहीं किया था। कम्युनिकेशन लेटर में हमने दो फाइल्स पहले की थी और एक नई फाइल टेस्ट टू करके बनाई, वो भी backup हो गई है। हम अब और एक फाइल को ऐड करते हैं टेस्ट थ्री नाम की। सॉरी, मैंने गलती से फोल्डर क्रिएट कर दिया, इसको हम लोग डिलीट कर देते हैं। हम लोग यहाँ पे टेस्ट थ्री नाम की एक फाइल बना देते हैं। कुछ डमी डेटा हमने ऐड कर दिया, इस फाइल को हमने सेव कर लिया। हमने backup जॉब मैन्युअली रन कर देते हैं। हमने backup जॉब रन किया है, ये प्रोसेस में है।
हो गया है। टोटल हमको लॉग में दिखा रहा है इसने चार फाइल्स backup की हैं। इसको हम लोग क्लोज कर देते हैं, डेस्टिनेशन पे आ जाते हैं। अब इसने और एक फोल्डर बना दिया है टेस्ट थ्री करके। इसके अंदर हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं कि कॉन्टैक्ट्स में एक भी फाइल नहीं है और फोल्डर में तीन फाइल backup हो चुकी हैं। अब हम लोग यहाँ से सीधा और एक फोल्डर बना लेते हैं, सॉरी फाइल बना लेते हैं, जिसका नाम दे देंगे टेस्ट फोर। टेस्ट फोर नाम की हम एक एक्सेल फाइल क्रिएट करते हैं। इसमें भी कुछ डमी डेटा हम लोग डाल देते हैं और इस फाइल को भी सेव करके बंद कर देते हैं। हम लोग वापस software पे आ जाते हैं। हम लोग यहाँ पे इसको रन कर लेते हैं। ये यहाँ पे दिखा रहा है इसने पांच फाइल्स backup की हैं, छः दिखा रहा है। हम लोग देख लेते हैं। टोटल ये दिखा रहा है इसने छः फाइल्स backup की हुई हैं। हम लोग डेस्टिनेशन में जाके देख लेते हैं इसमें क्या रिजल्ट में डिफरेंस दिख रहा है। यहाँ पे टेस्ट फोर नंबर का फोल्डर नहीं बना है। अब हम लोग टेस्ट फुल में जाके देख लेते हैं क्या रिजल्ट आया है। कम्युनिकेशन लेटर में हमारी test one, two, three and test four ये चार फाइल्स ओवरऑल ऐड हुई हैं और एक हमने गलती से फोल्डर बना दिया था न्यू नाम का, ये भी फोल्डर backup हुआ है। सो ये एक तरह का आपका Full Backup हो चुका है। सो तीन हमारे Differential Backup थे और एक Full Backup है। अब हम लोग वापस सोर्स में चले जाते हैं और अब देखते हैं क्या नेक्स्ट एक्शन होगा। उस केस में अब हम लोग और एक फाइल ऐड कर देते हैं जिसका नाम दे देते हैं हम लोग टेस्ट फाइल। बट ये ऐड करने से पहले या डेटा राइट करने से पहले हम लोग अभी तक का पूरा समरी ले लेते हैं कि हमने क्या-क्या किया और क्या रिजल्ट आया। जब हमने पहली बार Full Backup लिया तो उसने सारा डेटा सोर्स में से backup कर लिया। उसके बाद एक नंबर की हमने टेस्ट वन नाम की फाइल बनाई और मैन्युअली backup किया तो उसने एक टेस्ट वन नाम का एक फोल्डर, फोल्डर बनाया जिसके अंदर एक ही फाइल उसने backup की। फिर हमने और एक फाइल क्रिएट की, वापस manual backup differential backup job run किया, उसने और एक फोल्डर बनाया टेस्ट टू नाम का, उसके अंदर उसने backup कर लिया। उसके बाद हमने टेस्ट थ्री नाम की एक फ़ाइल बनाई, उसके बाद वापस जॉब रन किया, टेस्ट थ्री नाम का उसने फोल्डर बना दिया। ये भी Differential है, बट आप देखेंगे टेस्ट थ्री के अंदर पहले जो जो Differential backup हुए थे उनके भी सारे डेटा अवेलेबल हैं, because हमने जो backup जॉब बनाया है वो Differential backup है। उसके बाद हमने क्या किया कि एक टेस्ट फोर करके backup, सॉरी एक सोर्स टेस्ट फोर करके एक फाइल हमने ऐड की सोर्स में। उसके बाद हमने वापस backup जॉब रन किया और डेस्टिनेशन में उसने एक नया Full Backup जो था उसके अंदर ही पुरानी सारी फाइल्स को, जितने भी Differential मोड में जितनी भी फाइल्स ऐड हुई थी वो सारी फाइल्स को उसने ऐड करके एक नया फोल्डर बनाया। इसका रिजल्ट ये हुआ। अब हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे हम लोग सबसे पहले, जैसे हमने आपको कहा कि हमने एक फ़ाइल ऐड कर दी है सोर्स में, जिसका नाम हमने टेस्ट फाइव दे दिया है। इसमें कुछ डमी डेटा भी हम लोग ऐड कर देते हैं, उसको भी सेव कर लेते हैं। अब हम लोग वापस एक बार मैन्युअली इसको रन कर देते हैं। रन now कर लिया, ये backup जॉब हमारा रन हो रहा है। अब आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे इसने सिर्फ एक ही फाइल backup की है, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि लास्ट जो हमने Full Backup रन हुआ था उसके बाद सिर्फ एक ही हमने टेस्ट फाइव नाम की फाइल ऐड की है, इसलिए सिर्फ उसने एक ही फाइल यहाँ पे ऐड की है। अब हम लोग वापस जाते हैं, एक नई फाइल बना देते हैं जिसका नाम हम लोग दे देते हैं टेस्ट सिक्स। उसमें भी कुछ डेटा ऐड कर देते हैं, इस फाइल को सेव कर लेते हैं। लेकिन उसके पहले हमने डेस्टिनेशन में फाइल फाइव नंबर की फाइल्स ऐड करने के बाद क्या रिजल्ट आया वो हम लोग एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे last full backup test full था, उसके बाद हम लोग टेस्ट वन को वापस में जाते हैं और यहाँ पे आप देखेंगे कि उसने फाइव नंबर की फाइल टेस्ट वन में backup की है। मतलब कि टोटल हमने तीन Differential रखा था और एक Full Backup का चेन बनाया था। तो एक बार Full Backup लेता है और पहली बार उसने Differential जब लिया था और उसके अंदर जितनी भी फाइल्स थी उन सबको ब्लैंक कर दिया और लास्ट फुल के बाद के जितने फाइल्स थे वो फाइल्स उसने ऐड कर दिए। अभी हम लोग यहाँ पे मान लीजिए कि टेस्ट टू नाम का जो फोल्डर है इसके अंदर फिलहाल हम लोग अगर देखेंगे तो हमको one two and new document दिखा रहा है। अब हम लोग एक टेस्ट सिक्स नाम का एक फाइल बनाते हैं जो हमने बना भी दिया है इसको सेव कर देते हैं। इस backup जॉब को हम लोग वापस एक बार रन कर देते हैं। ये प्रोसेस चल रहा है backup का। Backup जॉब कंप्लीट हो गया, उसने दो फाइल ले ली। यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे सो यहाँ पे दो नंबर का फोल्डर जो है उसके अंदर पाँच और छः दो फाइल हमको दिख रही है। सो ओवरऑल इसमें ये देखा गया है कि एक Full Backup और तीन Differential का हमने जो चेन बनाया है उसके अंदर एक बार फुल लेता है, फिर जो भी Differential, जो भी डेटा ऐड और मॉडिफाई होता है वो फर्स्ट वाले Differential में लेता है। उसके बाद हम लोग अगेन जो ऐड और मॉडिफाई करते हैं सेम सोर्स के डेटा में, सो दूसरे वाले फोल्डर में, मतलब नेक्स्ट Differential में पहले वाले का और दूसरे वाले दोनों का डेटा ऐड करता है। उसी तरह से वो तीसरी बार भी वैसा ही एक्टिविटी करता है और उसके बाद वो Full Backup लेता है। सो I hope ये software आपको कैसे फंक्शन करता है वो प्राइमरीली समझ आ गया होगा। कुछ भी क्वेरी और डाउट हो तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you so much.